आज हम लोग रीजनिंग सेक्शन में रैंकिंग क्रम व्यवस्था के बारे में जानेंगे। इससे पहले हमने रैंकिंग सेक्शन में डायरेक्शन का क्वेश्चन वन बाय वन देखे थे। आज हम लोग रैंकिंग के बारे में लोअर से अपर की ओर type to type question solve करते चले जाएंगे। तो थोड़ा बहुत बेसिक चीज़ें जान लें। रैंकिंग में बेसिकली देखा जाए तो टाइप वन के क्वेश्चन में हमें क्रम व्यवस्था में अगर देखें तो एक क्षैतिज व्यवस्था दिया रहता है और एक ऊर्ध्वाधर दिया रहता है। अगर क्षैतिज की बात करें अगर क्षैतिज की बात करें तो क्षैतिज में इस तरह से दिया रहेगा कि किसी व्यक्ति का स्थान बाईं ओर से, किसी व्यक्ति का स्थान बाईं ओर से कुछ भी दिया हो, समथिंग पांचवा स्थान है, और उसी व्यक्ति का दाएं ओर से स्थान, दाएं ओर से स्थान सपोज आठवां है। तो क्षैतिज में कुछ इस तरह से व्यवस्था दिया रहेगा जिसमें हमें बाएं और दाएं ओर से किसी एक व्यक्ति का स्थान पता हो। उसी तरह अगर ऊर्ध्वाधर की बात करें, उसी तरह ऊर्ध्वाधर की बात करें या वर्टिकल की बात करें तो इसमें किसी व्यक्ति का स्थान ऊपर से नीचे की ओर दिया गया रहता है। इसी में सपोज राम का स्थान ऊपर से आठवां और नीचे से सातवां है। इस तरह से इसमें ऊपर और नीचे इस टर्मोलॉजी का प्रयोग ऊर्ध्वाधर रैंकिंग में, और क्षैतिज में अगर बात करें तो बाएं या लेफ्ट, दाएं या राइट पोजीशन में किसी व्यक्ति का स्थान दिया हो। सेकंड थिंग, रैंकिंग के इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए टाइप वन का क्वेश्चन आज हम लोग सॉल्व करेंगे। टाइप वन के क्वेश्चन में जनरली अगर हमें किसी एक व्यक्ति का, किसी एक व्यक्ति का, किसी एक व्यक्ति का दोनों तरफ से अगर क्षैतिज की बात करें तो बाएं और दाएं दोनों डायरेक्शन से, और ऊर्ध्वाधर की बात करें तो ऊपर और नीचे दोनों साइड से अगर हमें किसी एक व्यक्ति का स्थान पता हो तो उन दोनों, उस एक व्यक्ति के स्थान पोजीशन को दोनों साइड से, दोनों पोजीशन को हम लोग एडअप करेंगे और उसमें एक माइनस कर देंगे तो हमें उस पंक्ति में या उस ग्रुप में कुल व्यक्तियों की संख्या पता चल जाएगी। तो आज हम लोग टाइप वन के क्वेश्चन, जो इस तरह से बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मगर आप शुरू से लेके अंत तक बने रहिए। कईयों को इजी लगता है मगर बनाते समय बन नहीं पाता, तो मेरे साथ शुरू से लेके अंत तक बने रहिए। यह रैंकिंग का टॉपिक एक एक टाइप के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते चले जाएंगे।
रैंकिंग के टाइप वन में अगर क्वेश्चन देखें तो आप देख सकते हैं ब्लैक बोर्ड में मैंने पहला क्वेश्चन लिया हुआ है कि एक पंक्ति में अजय का स्थान बाईं ओर से छठवां है और दाईं ओर से सातवां है। तो सबसे पहले इसे कन्वेंशनली सॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि एक पंक्ति में बाईं ओर से, ये हमारा बायां होता है, जब भी हम लोग सामने देखें अगर क्वेश्चन में तो हमारा बायां भी क्वेश्चन का बायां होगा और हमारा दायां भी क्वेश्चन का दायां डायरेक्शन होगा। तो अजय बाईं ओर से, ये हमारा बायां है, अजय बाईं ओर से छठवें स्थान पे है तो ये छठवां हो गया अजय, अजय बाईं ओर से छठवें स्थान पे है। और उसी तरह अजय दाईं ओर से, ये हमारा दायां है, अजय दाईं ओर से, दाईं ओर से अजय किस स्थान पे है, दाईं ओर से है सातवें स्थान पे। तो हमने पहले ही बात किया था कि अगर किसी एक व्यक्ति का दोनों साइड से अगर डायरेक्शन स्थिति पता चल जाए, डायरेक्शन नहीं पोजीशन पता चल जाए, तो दोनों पोजीशन को एडअप करके एक माइनस करते हैं। तो देखिए कन्वेंशनली में देखें तो अजय बाईं ओर से छठवां है, मीन्स इससे पहले कितने लोग होंगे, पांच लोग होंगे, पांच लोग बैठे होंगे और अजय करके छठवां बाईं ओर से। उसी तरह से दाईं ओर से अजय सातवां है, मीन्स दाईं ओर अजय से पहले कितने लोग बैठे होंगे, छह लोग बैठे होंगे, और अजय करके सातवां मीन्स इससे पहले छह और बाईं ओर से पांच व्यक्ति बैठे हैं अजय को छोड़ के, और बीच में क्या है, अजय को ही मिला रहे हैं अपन, तो पाँच और छः कितने हो गए, ग्यारह। और कुल व्यक्ति की संख्या पूछा गया तो अजय को भी तो जोड़ेंगे, तो अजय, अजय को भी अगर हम लोग जोड़ लें तो कुल कितने हो जाएंगे, बारह व्यक्ति। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं, तो बारह व्यक्ति। और कुछ इस तरह से अगर देखें किसी एक पंक्ति में, किसी पंक्ति में किसी एक व्यक्ति का स्थान दोनों साइड से पता चल जाए, बाएं या दाएं ओर से क्षैतिज की बात करें या वर्टिकल में ऊपर और नीचे से, तो दोनों पोजीशन को एडअप करके एक माइनस करते हैं। एक माइनस इसलिए क्योंकि अजय दोनों साइड से गिनाएगा, अजय बाईं ओर से छठवां है और दाईं ओर से सातवां है, मीन्स दो बार अजय को हम लोग काउंट कर लिए, इसलिए एक अजय को हम लोग क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। तो छः, छः और सात कितना हो गया, तेरह माइनस एक इक्वल टू बारह। तो पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं, बारह व्यक्ति हैं। या तो आप ऐसे बना सकते हैं या फिर डायरेक्टली ऐसे, मगर जहन में ध्यान में एक चीज़ याद रखिएगा कि कुल व्यक्ति अगर पूछा गया है और किसी एक व्यक्ति का स्थान हमें दोनों साइड से पोजीशन अगर पता चल जाए तो दोनों को एडअप करके एक माइनस कर लें तो पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या, कुल छात्रों की संख्या, जो भी शब्दावली वो यूज़ करे हमें पता चल जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा बारह। कुल व्यक्ति कितने उस पंक्ति में, बारह व्यक्ति। आइए देखते हैं उसी तरह से आगे अगर देखें, इस सेम ही क्वेश्चन है, एक पंक्ति में रवि का स्थान दोनों तरफ से पंद्रहवां है। देखिए एक पंक्ति में रवि का स्थान दोनों तरफ से पंद्रहवां है, मीन्स अगर बाएं साइड से अगर बात करें, बाएं साइड से अगर बात करें तो रवि रवि और दाएं साइड से अगर बात करें तो दोनों साइड से, दायां और बायां दोनों साइड से रवि पंद्रहवें स्थान पे है। मीन्स रवि से पहले अगर बाएं डायरेक्शन की बात करें तो कुल चौदह लोग इधर बैठे होंगे और दाएं साइड की बात करें तो कुल रवि से पहले कितने लोग बैठे होंगे, चौदह। तो रवि को छोड़ के कुल कितने लोग हो गए, चौदह और चौदह कितने, अट्ठाईस। प्लस उस पंक्ति में हमको रवि को भी तो गिनना पड़ेगा, तो रवि को अगर ऐड कर दें तो टोटल कितने हो जाएंगे, उनतीस। मीन्स इस पंक्ति में रवि का स्थान दोनों तरफ से पंद्रह था तो पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हो गए, उनतीस व्यक्ति। दूसरे अगर सॉल्व करना चाहें तो पंद्रह बाएं साइड से और पंद्रह दाएं साइड से, और दोनों में एक माइनस कर देंगे क्योंकि रवि को हम लोग दो बार काउंट कर चुके, बाएं भी और दाएं में भी, तो एक रवि को माइनस करना पड़ेगा पंक्ति में कुल व्यक्ति निकालने के लिए। तो हमारे पास आ जाएगा thirty minus one equal to twenty nine, जो कि दोनों आंसर क्या है, सेम है। तो इस तरह से अगर किसी पंक्ति में एक व्यक्ति का स्थान दोनों तरफ से हमें अगर पता चल जाए तो उस पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या हम लोग ज्ञात कर सकते हैं। आगे देखें, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस टाइप के क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ शुरू से लेके अंत तक आप बने रहिए। तीसरा, एक कक्षा में मोहन ऊपर से पंद्रहवें स्थान पे है। अब देखिए यहाँ पे टर्मोलॉजी, बाएं और दाएं के जगह पे क्या यूज किया जा रहा है, ऊपर और नीचे। एक कक्षा में मोहन ऊपर से पंद्रहवें स्थान पे है। ऊपर से अगर बात करें तो मोहन, मोहन ऊपर से, मोहन ऊपर से कितना स्थान पे है, पंद्रहवां स्थान पे। और जबकि नीचे से उसका स्थान क्या है, नीचे से अगर बात करें, नीचे से उसका स्थान है अट्ठारहवां। मोहन का स्थान ऊपर से पंद्रहवां और नीचे से क्या है, अट्ठारह। मीन्स यहाँ पे बाएं और दाएं की जगह क्या ऊपर यूज किया गया टर्मोलॉजी, ऊपर और नीचे। तो इस तरह से अगर देखें तो मोहन के पहले ऊपर साइड में कितने लोग बैठे हुए हैं, चौदह लोग, और मोहन नीचे साइड से अट्ठारहवां है, अट्ठारह से पहले उससे पहले कितने लोग बैठे होंगे, सत्रह लोग। इस तरह से अगर इन चौदह और सत्रह के साथ मोहन को जोड़ दे तो कुल व्यक्तियों की संख्या निकल जाएगी। तो देखिए कितना हो जाएगा, चौदह दूनी अट्ठाईस और इकतीस हो जाएगा, इकतीस और मोहन को एक जोड़ ले तो कितना, बत्तीस व्यक्ति। इसी तरह से अगर देखें तो पंद्रह हमको पता है और अट्ठारह पता है, और दोनों में हम लोग क्या कर लेंगे, एक माइनस कर लेंगे।
तैंतीस, तैंतीस माइनस एक कर लेंगे तो कितना मिल जाएगा हमें, थर्टी टू। मीन्स किसी एक व्यक्ति का स्थान या तो ऊपर से या नीचे से अगर हमें पता हो तो उसमें एक दोनों को एडअप करके एक माइनस कर देंगे। और बार बार एक माइनस हम लोग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मोहन को अगर इस तरह से काउंट करें तो मोहन ऊपर और नीचे दोनों साइड से दो बार काउंट हो चुका है और एक पंक्ति में मोहन को दो बार हम लोग काउंट नहीं कर सकते, इसलिए एक माइनस कर रहे हैं। इस तरह से हमें आंसर कितना मिल जाएगा, थर्टी टू। आगे देखते हैं सेम क्वेश्चन, किसी वर्ग में सुमन का स्थान ऊपर से सातवां है और उसी वर्ग में विजय का स्थान ऊपर से पंद्रहवां है। देखिए इसमें घुमाने के लिए थोड़ा बहुत दिया गया है, वर्ग में सुमन का स्थान तो दे दिया गया है सातवां, उसी तरह आगे बढ़ें तो विजय का स्थान ऊपर से कितना दिया हुआ है, पंद्रहवां, एवं नीचे से इक्कीसवां। अब देखिए यहाँ पे सुमन का स्थान तो दिया हुआ है मगर इस क्वेश्चन में और सुमन से रिलेटेड कोई भी शब्दावली का यूज़ नहीं किया गया है। मीन्स ये ए वाला पार्ट हमें घुमाने के लिए दिया गया है, हम लोग विजय से लेंगे क्योंकि विजय का स्थान ऊपर और नीचे से हमें पता है। तो देखिए विजय का स्थान अगर चौथा क्वेश्चन सॉल्व करें तो विजय का स्थान ऊपर से, विजय का स्थान अगर देखें ऊपर से तो विजय का स्थान ऊपर से कितना है, पंद्रहवां है। विजय का स्थान ऊपर से पंद्रहवां है और नीचे से अगर बात करें, नीचे से अगर बात करें तो नीचे से उसका स्थान क्या है, इक्कीसवां है। इस तरह से हमें विजय का स्थान अपर और लोअर दोनों साइड से हमें पता है, तो हम लोग क्या करेंगे, पंद्रह प्लस ट्वेंटी वन कर देंगे और एक क्या कर देंगे इसमें माइनस कर देंगे। इस तरह से हमें कितना मिल जाएगा, छत्तीस, छत्तीस माइनस एक इक्वल टू पैंतीस व्यक्ति बैठे होंगे। तो इस तरह से इस क्वेश्चन में अगर देखा जाए तो सुमन को इंट्रोड्यूस किया गया है सिर्फ घुमाने के लिए और हमें आंसर किससे लाना है, विजय, क्योंकि ध्यान देने वाली बात है विजय का स्थान ही यहाँ पे ऊपर और नीचे से हमें पता है, ऊपर से पंद्रह और नीचे से इक्कीस। तो अगर देखें दूसरे तरीके से भी तो पंद्रह ऊपर से मीन्स इससे पहले कितने लोग होंगे, चौदह, और नीचे कितने, बीस होंगे, क्योंकि इक्कीसवां में ही तो विजय बैठा है। तो कितने लोग हो गए यहाँ पे अगर देखें तो चौंतीस लोग हो गए, बीस प्लस चौदह को एडअप कर देंगे तो कितना हो जाएगा, चौंतीस, और चौंतीस के बाद विजय भी तो उस पंक्ति में है, कुल मिला के पैंतीस। इस तरह से अगर देखें आंसर तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना होगा, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव। इस तरह से, इस तरह से क्वेश्चन आगे अगर देखें हम लोग तो एक कक्षा में इस तरह हमने दो टाइप के क्वेश्चन कर लिए इसी में, जो कि सिंपल सिंपल क्वेश्चन था, वर्टिकली और हॉरिजेंटली हमें दिया गया था इसमें पोजीशन। तीसरा क्वेश्चन देखें, एक कक्षा में रवि ऊपर से आठवें स्थान पर है जबकि मोहन नीचे से दसवें स्थान पर है। देखिए इसमें थोड़ा सा एक अपर लेवल का है, एक लेवल अब आगे बढ़ते हैं तो इसमें ऊपर से रवि का स्थान आठवां है, मीन्स ये हमारा रवि है और रवि का स्थान क्या है, ऊपर से आठवां है। उसी तरह मोहन नीचे से कितने स्थान पे है, मोहन नीचे से, मोहन नीचे से दसवें स्थान पे है, मोहन नीचे से दसवें स्थान पे है। अब देखिए इसमें रवि का स्थान ऊपर से पता है हमें, नीचे से नहीं पता। मोहन का स्थान नीचे से पता है हमें, ऊपर से नहीं पता। मीन्स इन दोनों कंडीशन में तो हम अभी नहीं निकाल सकते कि इस पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं। मगर इसमें एक और शर्त दिया गया है कि यदि श्याम मोहन से बारह स्थान ऊपर और रवि से पाँच स्थान नीचे है, मीन्स एक और व्यक्ति यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है श्याम, और श्याम का पोजीशन किसके टर्म्स में बताया गया है, मोहन और रवि के। मीन्स श्याम मोहन से कितने स्थान ऊपर है, श्याम मोहन से बारह स्थान ऊपर है, तो दस स्थान पे तो मोहन है, और मोहन से बारहवें स्थान पे मीन्स ऊपर से अगर देखा जाए, नीचे से देखा जाए तो श्याम कितने पोजीशन पे है, बाईसवें पोजीशन पे है नीचे से, क्योंकि मोहन से और बारह स्थान ऊपर है, तो दस तो पहले था और बारह जोड़ दे तो बाईसवें स्थान पे हो गया नीचे से श्याम। और उसी तरह रवि से पांच स्थान नीचे है तो आठ स्थान तो रवि है, रवि से पांच स्थान अगर नीचे की बात करें तो इस तरह से वो कितने स्थान निकल जाएगा, आठ पाँच तेरहवा स्थान। इस तरह से अगर देखें तो श्याम का स्थान हमें ऊपर और नीचे दोनों साइड से पता चल चुका है कितना, तेरहवा और बाईसवा। अब इसी तरह से अगर देखें तो तेरह प्लस बाईस को एडअप कर लें और एक माइनस कर दें तो हमें मिल जाएगा पैंतीस minus one equal to thirty four. क्यों एक माइनस फिर क्यों किए, क्योंकि श्याम को हमने दोनों साइड से काउंट कर चुके हैं हम लोग, अपर साइड से तेरहवा और लोअर साइड से बाईसवा, तो बीस तीस और पैंतीस, पैंतीस में एक बार श्याम को हमको हटाना पड़ेगा तो चौंतीस इसका आंसर है। और दूसरे तरीके से देखें तो श्याम को छोड़े अगर नीचे से तो इक्कीस लोग इससे पहले बैठे होंगे और इसमें बारह लोग बैठे होंगे, तो दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा तैंतीस। और श्याम को भी तो एडअप करना पड़ेगा, श्याम से पहले नीचे साइड इक्कीस लोग बैठे हैं और ऊपर से देखें तो पहले बारह लोग बैठे हैं, प्लस अगर श्याम को जोड़ दें तो टोटल हमें कितना मिल जाएगा थर्टी फोर। तो यह क्वेश्चन एक लेवल अप का है जिसमें एक व्यक्ति का स्थान दोनों साइड से तो दिया गया है, मगर किसके टर्म्स में, रवि और मोहन के टर्म्स में श्याम का स्थान दिया गया है। आगे देखें, एक कक्षे में, एक कक्षा में ए का स्थान, एक कक्षा में ए का स्थान देखिए, एक कक्षा में ए का स्थान ऊपर से पांचवा और बी का स्थान नीचे से आठवां है। इस तरह से इसमें एक कक्षा में ए का स्थान दिया गया है। ए का स्थान ऊपर से कितना है, पांचवें स्थान पे है, और नीचे से बी का स्थान दिया गया है हमें, बी से बी का स्थान दिया गया है आठवां। अब देखिए फिर से सेम क्वेश्चन है, टर्मोलॉजी अलग है, नाम के जगह पे ए और बी दिया गया है, पोजीशन चेंजेस हैं। इस कंडीशन में हम लोग अभी नहीं निकाल सकते, इसलिए किसी एक व्यक्ति का स्थान दोनों साइड से पता हो तभी हम लोग क्या निकाल सकते हैं, कुल व्यक्तियों की संख्या। तो इसमें सी को इंट्रोड्यूस किया गया है, सी को इंट्रोड्यूस करके बोला गया है कि सी का स्थान ए से दस स्थान नीचे, मीन्स ए तो पाँच पहले से है और दस स्थान नीचे मतलब ऊपर ऊपर से बात करें तो कितने स्थान पे है सी, पंद्रहवें स्थान पे, और बी से कितने स्थान ऊपर है, पंद्रह स्थान। तो पहले से तो ये आठवें स्थान पे है बी, और बी से पंद्रह स्थान ऊपर है, तो कितने स्थान पे हो गए, तेईसवां, नीचे से तेईसवां और ऊपर से सी का स्थान क्या है, पंद्रह, क्योंकि पंद्रह स्थान तो पहले से ही था वो, पंद्रह पाँच बीस तीन तेईस स्थान हो गया वो। तो इस तरह से अगर हम लोग निकालना चाहें कुल व्यक्तियों की संख्या तो पंद्रह तेईस और एक माइनस कर लेंगे हम लोग, इस तरह से निकाल सकते हैं, अड़तीस माइनस एक इक्वल टू थर्टी सेवन। इस तरह से कुल व्यक्तियों की संख्या इसमें कितना निकल जाएगा, थर्टी सेवन। और अगर देखें तो सी के पहले कितने लोग बैठे हैं अपर साइड में, चौदह लोग, और सी के नीचे में पहले कितने बैठे हैं, बाईस लोग, बाईस लोग बैठे हैं। इस तरह से दोनों को हम लोग एडअप करके सी को भी एडअप करेंगे, चौदह प्लस बाईस और प्लस सी को जोड़ देंगे हम लोग। सी का भी तो पोजीशन हमको एडअप करना है उन कुल व्यक्तियों की संख्या में, तो छत्तीस और प्लस सी एक स्थान जोड़ के कुल कितना हो जाएगा, थर्टी सेवन, क्योंकि भी तो एक पोजीशन है। इस तरह से देखें तो इसका आंसर होगा थर्टी सेवन। तो वन बाई वन हमने इस टाइप वन के क्वेश्चन को सॉल्व किया। तो अगर आप शुरू से लेकर लास्ट तक मेरे साथ बने होंगे तो इस टाइप के क्वेश्चन आपसे बनने लगेंगे।